हेलो एवरिवन, क्लास नाइन्थ, विशे इंदी, पार्ट संख्या सेकिंड, मेरे संख्य ओरते, डियर स्टूरेंट, प्रीविएस क्लास में इस चैप्टर की मैंने चार वीडियो आपको सेंड कर दी, ओके, आज हम इसका फिफ्ट पार्ट पढ़ रहे हैं, पूर क्लास में क इस तरीके से लेखी का म्रदुला गर्ग ने बताया कि जो उनकी परदादी थी, उन्होंने कैसे एक चोर को एक आम आदमी बना दिया, उसे चोरी करने की आदत छुड़ा कर खेती बाड़ी करना सिखा दिया, मंजूल भगत थी, घर का नाम थन रानी, बार का मंजूल लेख का अवतार हुआ, मंजूल भगत, क्योंकि लिखना शादी के बाद शुरू किया, और अपना नाम बदल कर पती का ग्रेंड करने में, कोई हीन बावना आड़े नहीं आई, इसलिए पैदाईशी जैन नाम छोड़ कर भगत बनी, दूसरे नंबर पर मैं थी, घर का नाम उमा बार का नाम म्रदूला, मैंने भी शादी के बाद लिखना शुरू किया, सो बतोर लेखी का नाम चला, म्रदूला गर्ग, मुझे याद है, जब हमने लिखना शुरू किया, उससे कुछ पहले नारी बात का चलन हुआ था, शादी के बाद नाम नहीं बदलने का रिवाज, मन्नू मंडारी का हवाला देकर हमसे पूछा भी जाता था कि आप लोग इतनी पोगा पंती, गर गुसू क्यों हो, नाम क्यों बदला, हमारे पास इसका कोई डंका जवाब नहीं होता था, अब भी नहीं है, पर नाम बदलने से अपने व्यक्तित को कोई नुकसान होते मैंने नहीं देखा, पूछने को तो पिताजी से लोग यह भी पूछते थे कि पांच बेटियों से आपका मन नहीं भरा, जो हर बेटी के दो-दो नाम रख दिये, लेकि का क्या बता रही है, हम पांच बेटियां थी, ठीक है, और दो-दो नाम थे, मुझसे छोटी बेन का गर का नाम गोरी और बार का नाम चित्रा, वे नहीं लिखती थी, उसका कहना है कि वे इसलिए नहीं लिखती, क्योंकि गर में कोई पढ़ने वाला होना चाहिए, खेर, उसके बाद जब चोटी पांच बेटी पैदा होई, पिता जी ने इतनी बात जमाने की सुनी कि उनका सिर्फ एक-एक नाम ही रख पड़ा, ठीक है, रेनू और अचला पांच बेहनों के बाद एक भाई हुआ राजियो, मजे की बात यह है कि बीच की दो बेहने ही लेखन से बची रही, अचला और राजियो फिर उसमें जाफसे, अचला मुझसे आठ साल छोटी है, और वक्त के बदल की लाज रखते हुए अंग्रेजी में लिखती है, पर राजियो हिंदी में, हम चार लिखते हैं और तमाम खांदान हमें पड़ता है, मेरे ससुराल में मुझे कोई नहीं पड़ता, इस तथे को हजम करने में मुझे काफी वक्त लगा, फिर उसके फाइदे भी नजर आने लगे, कम से कम घर के भीतर तो मुझे हिंदी अलोचना बुद्धी से दो चार नहीं होना पड़ता, खेर मैं अपनी नहीं, उन ऐ देवियों की बात कहना चाहती हूँ, जो परदाधी की मननत के नतीजदन धर्ती पर आई, और लेखक नहीं बनी, जो बनी उन्हें सांस लेन की जरूरत कुछ ज्यादा ही समझ में आता है, जैसे मेरे पिता जी ने एक बार मंजुल से का कोई दम नहीं गुटता सांस लेने की जरूरत ही ज्यादा है, पर यहां तो हम सेर तो गेर लेखी का बहने सवा सेर, चोथे नंबर वाली रेणू का आलम था, कि गर्मी की दुप बैटने से इंकार कर देती, उसका कहना था कि यूँ थोड़ा सा रास्ता गाड़ी में बैट करता है करना सामंत शाई का प्रतीक था, जो शायद था, पर साथ ही पिता के अतरिक लाड़ का भी और रसोईये को खाना खिला कर जल्दी फारिक करने की लाचारी का भी, मा तो जों से उदासिन रहती थी, पर पिता जी काफी कुड़ते भुनते, जब देखते कि अचला गाड़ी में बैटी, चली आ रही है, और रेनू पीछे-पीछे पसीने में तरबतर, खरामा, खरामा, बच्पन में एक बर चुनोती दिये जाने पर, उसने जन्नल थिमेया को पत काफी बढ़ गया था, गाड़ी में बैटने के साथ उसे इमतिहान देने से भी परहिस था, स्कूल तो जैसे तैसे पास कर लिया, बेहन के बारे में बता रही है, जब बीए का इमतिहान देने की बारी आई, तो वह आड़ गई, पहले मुझे समझाओ कि बीए करना क्यों ज मुझे यकीन आगया कि हाँ कोई फायदा है, वरना नहीं, हमने तरह तरह के तरक दिये, मा ने का, पिता जी से पूछो, पिता जी ने कहा, नोकरी कर पाऊगी, शादी कर पाऊगी, लोग इज़त से देखेंगे, वगेरा वगेरा, कोई तरक विश्वश्ने नहीं लगा, न मैं रेनू को ने खुद उने, आखिर उन्होंने उसी कुतरक का सारा लिया, जो यूगों से माबाप के काम आता रहा है, का, बिये करो क्यूंकि मैं कह रहा हूं करो, रेनू ने बिये कर तो लिया, पर सिर्फ पिता की खुशी के लिए, यानि पास होने लाइक नंबर लाकर, सच बोलने में मां से भी दो कदम आगे है, गनीमत यह है कि आदा समय उसके सच सुनकर लोग सोचते हैं, वे मजाक कर रही होगी, इसलिए बिना महनत वे लोगों को हसाय रख लेती है, आज भी उसे कोई हित्र बेट करता है, तो वे कहती है, नहीं चाहिए, मैं तो नाती हू कहने का तात्प्री है कि उसका जो जीवन था, वो साधा जीवन उच विचार, बिये की पढ़ाई माता पिता के कहने पर उसने कर ली, लेकिन सिर्फ पास होने लाई की नंबर लेकिए, तीसरे नंबर पर चित्रा है, तीसरे नंबर की बेहन के बारे में बदेव है, कोलेज कreeise पढ़ने तो जाती थी, पर खुद पढ़ने से ज़धा दिल्चस्प़ी औरों को पढ़ाने में रखती थी, इसलिए इंतायान में उसके अंक कम और उसके शारगिदों के ज़्यादा आते थी, मतलब वो क्या करती थी, खुद पढ़ने के बज़ाये दूसरों को पढ़ तो इसमें क्या होता था जो उसकी सहलियां थी उनके नंबर तो अच्छे आ जाते थे और उसके मुचित्रा के माक्स कम पर अपने यहां सब चलता था उसकी शादी का वक्त आया तो उसने एक नजर में लड़का पसंद करके एलान कर दिया कि शादी करेगी तो उसी से मुश्क लेती है करके रहती है तो उसकी शादी उसी लड़के से हुई कोई मुश्किल पेश नहीं आई आती भी क्यों उसने का मैंने पहली मुलाकात में उसे बतला दिया था कि मैं जो सोच लेती हूं वो करती हूं होकर रहता है उसने बात आगे खीची ही नहीं पहली मुलाकात में हातियार डाल दिये हम में सबसे छोटी बेन अचला काफे दिना तक कुछ कम खिसकी मालूम पड़ती रहे पिता का कहना मान कर पहले अर्थशास्ताथ इकनोमिक्स किया फिर पत्रकारिता में दाखिला लिया डंग से पढ़ाई की पास होई फिर पिता की पसंद से शादी भी कर ली पर उसके आगे लीक पर नहीं चल पाई घर बार में मन ज्यादा रुचा नहीं और मंजूल और मेरी तरह उम्र के 30 बरस पार करते ही लिखने का रोग उसे भी लग गया जैसे कि बेटा पूर में भी इस पार्ट में बताया गया था कि मेरे संग की ओरते लेखी का कोन है म्रदुला गर जैसे कि मैंने आपको बता था इसमें अपने इस कहानी में उसने अपने गर में सब के बारे में बताया नानी का बारे में दादी का पर दादी का अपनी बहनों के बारे में खुद के बारे में ठीक है एक बात हमने एक सी रही गर बार और परमपरागत तरीके से हमने भले ही नहीं चलाया हो उसे तोड़ा भी नहीं शादी एक बार की और उसे कायम रखा चायद तलाक के कगार पर खड़ी चली हो पर कगा कगा तो डूबी नहीं शायद इसलिए कि जैसा मैंने अपने पहले उपन्यास में लिख डाला था हम सभी विश्वाश करती रही होंगी कि मर्द बदलने से कोई प्रियोजन सिद नहीं होता घर के बीतर रहते हुए भी अपनी मर्जी से ही जी लो तो काफी है कि वह अगर हमें किसी जा मर्द औरत चाहे पती-पती क्यों ना हो पिच्चर देखने भी जाते तो अलग-अलग दबडों में बैठते देखिए ऐसे ग्रामिन एरिया में लेकी का कह रही है कि मेरी ऐसे पती से शादी होई ऐसे छोटे से कस्वे में कि जहां लोग इतने नेरो माइंडेड इतने चोटे विचारों के लोग कि पती-पत्नी भी अगर पिच्चर देखने जाते तो अलग-अलग दबडों में बैठते मैं दिल्ली से कोलेज की नोकरी छोड़कर वहां पहुँची थी और नाटक में अभिने करने की शोकिन रही थी मैंने उसके चलन से हार नहीं मानी साल वर के बीतर उनी शादी शुदा ओरतों को पराय मर्दों के साथ नाटक करने के लिए मना लिया अगले चार साल तक हमने कई नाटक किये और आकाल रात कोश के लिए उनी के माध्यम से पैसा भी कठा किया वहां से निकली तो करनाटक के और भी छोटे कस्वे बागल कोट रहे थे वहां कोई डंक का स्कूल नहीं था लोगों की राये पर मैंने पास के कैथोलिक विशप से दरखवास्त की कि उनका मिशन वहां के सीमेंट कार खाने की आर्थिक मदद से हमारे कस्वे में एक प्राइमरी स्कूल खोल दे पहले उन्होंने कहा चूकि उस परदेश मे क्रिश्चिन जनसंग क्या कम थी इसलिए वे वहां स्कूल खोलने में ऐसमर थे मैंने गैर क्रिश्चिन बच्चों को भी शिक्षा पाने के लाइक सिद करते हुए अपना इसरार जारी रखा तब उन्होंने कहा हम कोशिश कर सकते हैं बशर्ते आप हमें यकिन दिलाए कि व मुझे गुस्सा आगया मैंने का स्कूल की छोड़िये किसी के भी बारे में यकीन नहीं दिलाए जा सकता कि वे अगले सो बरस तक चलेगा वे भी गुस्सा खा गया बोले खुदा का लाग शुक्र है बच्चों के नए नए पढ़ पाने की समस्या आपकी है मेरी नहीं बात कड़वी थी पर सो फीजदी सच थी सच के आगे सिर जुकाने के हमारी बच्चपन की आदत थी सो मैंने तया किया कि मैं खुद अंग्रेजी हिंदी कंणर तीन बाशाएं पढ़ने वाला प्राइमरी स्कूल वहां खोलूंगी और करनाटक सरकार से उसे मानने ता भी दिलव वहां के अनेक मेंटी और खिसके लोगों की मदद से ये वरत पूरा हुआ मेरे बच्चे तता अन्य अपसरों के बच्चे उसी स्कूल में पढ़े बाद में अलग-अलग शेहरों के अलग-अलग शक्यात स्कूलों में दाखिला भी पा गये ऐसे अनेक मोक्य आए जब मैंन अपने जिद्धीपन के नमूने पेश किये पर सबसी ज़्यादा उसने मंच पाया मेरे लेखन में जो शुरू से अब तक लीग से खिसका अपनी रहा खुद तलाशता रहा पर सब कुछ कर लेने पर भी मैं अपनी चोटी बेंड रेनू के मुकाबिल नहीं पहुंच सकती दिल्ली की खासियत यह रही कि ठोड़ा पानी बरसते ही वहां के नाले पर नाले में बाढ़ आ जाती है पुलों के नीचे पानी भर जाता है तमाम यातायाद ठप हो जाता है इस कयामती बारिश के बाद तो सरकारी दफ्तरों के पहले तलों से फाइले पानी में तैर आई थी अगली सुबह किसी तरह का कोई वान सड़क पर नहीं निकला जाईर है कि रेनू के स्कूल की बस भी उसे लेने नहीं आई रेनू ने का कोई बात नहीं मैं पैदल चली जाऊंगी सबने समझाया स्कूल बंद होगा मत जाओ उसने का आपको कैसे पता इस स्वाल का माकूल जवाब किसी के पास नहीं था सही जवाब ठीक हमारा यहां फोन जरूर लगा हुआ था स्कूल में भी रहा होगा पर बारिश के चलते वे ठप पड़ा हुआ था तो रेनू अकेली पैदल स्कूल चल दी कनीमत यह थी कि बारिश एक मुष्ट बरस लेने के बाद थम गई सडकों पर पानी था पर वो बरस नहीं रहा था तो रेनू दो मिल पैदल चल कर स्कूल पहुँची जैसा हमने कहा था वे बंद था चोकी दार रेनू को देख दंग रह गया पर रेनू को कोई मलाल नहीं था वे वापस दो मिल चल कर घर पहुँच गई सबने का हमने पहले ही कहा था हमने पहले ही कहा था उसने का स्कूल बंद था तो मैं वापस आ गई इसमें आपका कहना कहां से आ गया सोचती हूँ कैसे रोमांच का अनुभव हुआ होगा उसे उस दिन जगे जगे पानी में लब-लब करते सुनसान शहर में निचाट अकेले अपनी धुन में मंजिल की तरह चलते चले जाना सच अकेले पन का मजा ही कुछ और है पार्ट कंप्लीट होगे अब ना देखी जैसे कि लेखी का ने इसमें अपने गर के सभी सदस्यों के वेक्तितु के बारे में बताया कि बेहनों के चार बेहने थी चारों का सुभाव कैसा था तिन दो तिन बेहने लेख लिखती थी एक नह नहीं लिखती थी भाई भी लेखनकारिये करता था ठीक है और किस तरीके जे किस बेहन को किसमें इंट्रेस था दादी का सुभाव कैसा था नानी का कैसा था मा का कैसा था तो यह चैप्टर आपका कंप्लीट हो गया ओके बिटा अब कल मैं इसके क्विश्चन आंसर आपको समझा दूंगी और फिर आपको पीडियेफ सेंड कर दूंगी कोई भी डाउट हो बेटा अपने डाउट जरूर के लिए कर लेना ओके थैंक यू